लॉन्ग टर्म में Tanning कैसे हटाई जाती है, फेस पे से Tanning कैसे हटाई जाती है, इस टॉपिक के ऊपर पर्टिकुलरली हम डिटेल्ड वीडियोस बना चुके हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम कुछ अलग बॉडी पार्ट्स डिस्कस करेंगे जिसको हमने पहले कभी कवर नहीं किया। हो सकता है वो आपका नेक एरिया हो, हो सकता है आपकी एल्बोज हो, आपकी नीज हो, या फिर ऐसे बॉडी पार्ट्स हो जो मैं ऑन कैमरा नहीं बोल सकता। आज वो सारे बॉडी पार्ट्स में से instantly within a short span of time में कैसे हटाना है, इस बारे में ये वीडियो है। तो बहुत टाइम से चल रही थी मेरी प्लानिंग कि कैसे हटाऊं आपकी Tanning, तो अब मेरा टैन स्वेटर और कंटेंट है तैयार। जीडी रोल कर दो यार।
कर खुद की कदर और मत कर सफर, आया अर्बन गबरू, न कर स्टाइल की फिक्र तू। आया अर्बन गबरू, न कर स्टाइल की फिक्र तू। समझा गया?
देखो यार, हर इंसान की ना कुछ ना कुछ प्रेफरेंस होती है, तो मेरी प्रेफरेंस भी मोस्टली यही रहती है कि प्रोफेशनल हेल्प और बजट को थोड़ा टाइम साइड पे रखा करो। पहले जो हमारे घर बाहर में चीज़ें होती हैं उनको ट्राई किया करो, अगर वो काम नहीं करती हैं तब जाके प्रोफेशनल हेल्प ले सकते हो या फिर अपना बजट खर्च करके आप चीज़ें खरीद सकते हो। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो भी आपके घर बार में ईजिली मिल जाएगा, जिस चीज़ को हम बोलते हैं हिंदी में मुल्तानी मिट्टी, इंग्लिश में बोलते हैं बेंटोनाइट क्ले। अब देखो, हम सभी के घर के आसपास एक लाले की दुकान होती है जहाँ पे पुराने ज़माने का सामान मिलता है। वहाँ पे बड़े आराम से तीस चालीस रुपये की एक पैकेट आपको मुल्तानी मिट्टी का मिल जाएगा। उसको घर पर लेकर आओ, उसको एक बोल में या कटोरी में निकालो, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका कितना एरिया टैंड है उतनी अमाउंट में उसको निकालना। उसके साथ आप पानी मिक्स करके उसकी पेस्ट बना सकते हो, थिक पेस्ट लेकिन आपको बनानी है। उसमें आप Rose Water भी मिक्स कर सकते हो या फिर आप फिफ्टी फिफ्टी रेशियो रख सकते हो पानी और Rose Water का विद मुल्तानी मिट्टी। उसको अपने अफेक्टेड एरिया पे लगाओ, आधे घंटे के लिए उसको छोड़ दो, उसको सूखने दो। लेकिन सुखाने के लिए नहीं धूप में जाके बैठ जाओ कि भाई इससे जल्दी सूखेगी, क्योंकि आप Tanning हटा रहे हो, ये ध्यान में रखना। तो इसलिए उसको नेचुरली सूखने दो, आधे घंटे बाद या तो खुद नहा लो या वो पार्ट को नहला दो। तो आपको याद होगा हमारे छोटे होने से हमारे घर के बड़े बुजुर्ग बोलते थे कि अगर स्किन टोन की बात आती है, ग्लोइंग की बात आती है, स्किन बेनिफिट की बात आती है तो मुल्तानी मिट्टी लगा लो। तो वो शायद इसी रीज़न से कहते होंगे, तब हमने बातें सीरियसली नहीं ली थी, तो इस एज में ले लो, कोई बात नहीं, वो आपकी स्किन पे बेनिफिट ही दिखाएगी। आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर टू की तरफ। आपको ध्यान होगा अभी रिसेंटली मेरी कजन की शादी थी और सबसे बढ़िया टाइम जो मुझे शादियों को लगता है ना वो होता है जब हल्दी सेरेमनी होती है, क्योंकि हम उसको पूरा होली में तब्दील कर देते हैं। आइडियली दूल्हा दुल्हन के लगनी होती है, लेकिन हम एक दूसरे को भी लगा देते हैं। अब हल्दी सेरेमनी के पीछे लॉजिक क्या होता है वो एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, लेकिन हाँ एक चीज़ जो मैं हमेशा नोटिस करता हूँ वो ये है कि उसके बाद जो स्किन में डिफरेंस आता है वो एक्चुअली में कमेंडेबल होता है। हमारी स्किन जो पहले होती है और जो हल्दी लगाने के बाद होती है उसमें डेफिनेटली फ़र्क आता है। हमारी स्किन अल्ट्रा ग्लो कर रही होती है, उसके बाद और सुंदर और बेहतर दिख रही होती है। तो अब आपको अगले पॉइंट में भी यही करना है कि आपको हल्दी का, टर्मरिक का मास्क प्रिपेयर करना है। अब पॉइंट यहाँ पे ये कि आपको मास्क प्रिपेयर करना है, उसके साथ आप कोई भी इंग्रेडिएंट मिक्स कर सकते हो। हो सकता है सिर्फ रॉ हल्दी के साथ आप थोड़ा सा पानी डाल देना और एक थिक पेस्ट आपको तैयार करनी है। अगर वो नहीं डालना, आप उसके अंदर योगर्ट या फिर कर्ड डाल सकते हो, उसका पेस्ट भी आप बना सकते हो, मास्क बना सकते हो। वो भी नहीं करना तो आप ग्राम फ्लावर ले सकते हो और थोड़ा पानी ले सकते हो टर्मरिक के साथ, वो भी मिक्स कर सकते हो। कोई भी इंग्रेडिएंट जो आपके घर में अवेलेबल है, स्पेशली बाहर जाके खर्चा मत करना, उसको आप हल्दी में मिक्स करो, उसका एक मास्क तैयार करो और जो भी आपका अफेक्टेड टैंड एरिया है उस पर उसको लगाओ। और जब वो बिल्कुल ड्राई हो जाए बीस पच्चीस मिनट के बाद, हो सकता है दस पंद्रह मिनट में भी हो जाए, डिपेंड करता है आपकी स्किन पे। जब भी वो कंप्लीटली ड्राई हो जाए उसको जाके धो डालो। पॉइंट नंबर थ्री में बात करते हैं सनस्क्रीन के बारे में। अब सनस्क्रीन को लेकर लोगों के दिमाग में ना एक मिथ रहता है कि सनस्क्रीन लगाने से Tanning ठीक हो जाती है, लेकिन सनस्क्रीन जो है वो क्योर नहीं है, that is a prevention and prevention is always better than the cure. ये इसलिए ही बोला जाता है कि वो प्रॉब्लम आने ही मत दो जिसका तुम्हें सॉल्यूशन ढूंढना हो। अब सबको यही बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको Tanning हो रखी है तो कभी ये भी मत सोचना कि अब सनस्क्रीन लगा के क्या फ़ायदा, ऑलरेडी टैंड हो चुके हैं, ऐसे ही बाहर निकलो। सनस्क्रीन मस्ट है आपके लिए। और जिन लोगों को Tanning नहीं है वो भी ज़रूर लगा के जाना सनस्क्रीन, क्योंकि देखो जब रूट कॉज को हम दबा देंगे तो वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, तो सनस्क्रीन ज़रूर लगा के जाना। और आप लोग को ये भी पता ही होगा कि हम हमेशा आपको नेचुरल और बढ़िया प्रोडक्ट्स ही रिकमेंड करते हैं, और वाओ एक ऐसा ब्रांड है जो आपको बहुत मैक्सिमम वीडियोज़ में हम बताते हैं, क्योंकि हमें हमेशा उससे रिजल्ट मिलता है। वो बजट फ्रेंडली होता है और वो स्किन फ्रेंडली भी होता है और उसमें अच्छे इंग्रेडिएंट्स, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स भी डाले जाते हैं। तो यहाँ पे भी मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ वाओ की सनस्क्रीन। तो ये जो वाओ की सनस्क्रीन है इसमें U V A and U V B दोनों प्रोटेक्शन ये आपको प्रोवाइड करती है। मोस्टली कुछ सनस्क्रीन होती हैं जो यू वी ए होती हैं, सिर्फ यू वी बी होती है, बट इसमें कॉम्बिनेशन है। और सबसे अच्छी बात जो मुझे इसकी लगी वो है कि ये मैट फिनिश में आती है। जो दूसरी वाली सनस्क्रीन होती है वो मोस्टली ग्लॉसी टेक्सचर में आती है, जब भी धूप तेज़ होती है या जब पसीना आता है वो ईजिली लीक आउट हो जाती है, वो बह जाती है। लेकिन जो मैट फिनिश वाली होती है ये कंपैरेटिवली ज़्यादा थिक होती है और हमारी बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो जाती है। साथ ही साथ ये S P F fifty five है जो मैंने कभी नहीं देखा, मैंने पचास भी देखा है, मैंने सौ भी देखा, अस्सी भी देखा, लेकिन फिफ्टी फाइव एक बहुत ही स्ट्रेंज सी फिगर उन्होंने निकाली है, बट इसके पीछे ऑब्वियसली कोई साइंटिफिक लॉजिक होगा जिसकी वजह से ये निकाली गई है। तो fifty five is a good range. गर्मियाँ आ रही हैं, इस टाइम पे आप आइडियल टाइम मान के इसको खरीद सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इंग्रेडिएंट की बात करते हैं तो इसके अंदर रास्पबेरी एक्सट्रैक्ट है, इसमें कैरेट सीड एक्सट्रैक्ट और एवोकाडो भी है जो स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, तो आप इसको डेफिनेटली येस बोल सकते हैं। लास्ट पॉइंट में बात करते हैं स्क्रबिंग के बारे में, जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है Tanning हटाने के लिए। लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ है जो मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को, जो लोग करते हैं मोस्टली। अब देखो आपके एरिया पे डिपेंड करता है कहाँ पे आपके Tanning हो रही है। अगर तो आपके फेस पे Tanning है तो ऑब्वियसली सिर्फ और सिर्फ फेस स्क्रब ही यूज़ करना, आप बॉडी स्क्रब फेस पे नहीं यूज़ कर सकते हो। साइमल्टेनियसली आपके अगर बॉडी पे हो रखी है तो आप फेस स्क्रब बॉडी पे नहीं लगा सकते हो। और तीसरा तरीका आता है जो स्क्रबर या फिर लूफा हम जिसको बोलते हैं, उससे भी हम स्क्रबिंग करके, एक्सफोलिएशन करके अपनी स्किन पे से Tanning हटा सकते हैं। तो ये तीन टाइप के स्क्रबिंग फॉर्मूलाज होते हैं। पहला होता है फेस स्क्रब, जब भी आपके फेस पे Tanning है आप फेस स्क्रब यूज़ करो। बॉडी स्क्रब, जब भी आपके बॉडी पे Tanning होती है आप बॉडी स्क्रब यूज़ कर सकते हो। अगर वो आपके पास नहीं है बॉडी स्क्रब तो एक जो लूफा या झूना जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, वो अगर आपके घर पे, तो जब भी आप शावर ले रहे हो, आप नहा रहे हो, उस पर आप अपना शावर जेल डाल सकते हो या फिर बॉडी वॉश डाल सकते हो और अच्छे से रगड़ रगड़ के अपनी Tanning को निकाल सकते हो। अब मैं आपको फिर से यही बोलना चाहूँगा कि अगर आपके पास ये तीनों चीज़ें हैं तो बहुत बढ़िया बात है, तीनों काम ही आती है, नहीं है तो हाँ कुछ तो खरीद ही लो। तो तीनों टाइप के स्क्रब्स के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनको ज़रूर चेकआउट करना। इनफैक्ट जितने भी प्रोडक्ट्स मुझे लगता है इस वीडियो में काम आ सकते हैं आपके, सबके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये थी गबरूज आज की वीडियो। I really hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आपकी Tanning ज़रूर हटेगी और एक लाइक एक्स्ट्रा देना मेरे टैन पुल ओवर के लिए, क्योंकि मैं Tanning वाली वीडियो के लिए स्पेसिफिकली पहन के आया हूँ। तो मिलते हैं गबरूज अगली वीडियो में। See you guys in the next video. Be a Gabru, Urban Gabru out.